किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम 8, 9 और 10 जुलाई के मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के शहडोल, जबलपुर, सागर, भोपाल एवं ग्वालियर संभाग के जिलों में अधिकतर स्थानों पर तथा नर्मदापुरम, इंदौर, उज्जैन एवं चंबल संभाग के जिलों में अनेक स्थानों पर वर्षा दर्ज की गई। लेकिन मौसम विभाग के अनुसार 8 जुलाई को प्रदेश के कई जिलों में भारी वर्षा से अति भारी वर्षा होने की संभावना है, तो कुछ जिलों में बहुत ही जोरदार बारिश होने की संभावना है। तो क्या है मौसम विभाग का नया अपडेट? इस वीडियो में हम एक एक जिलों के अनुसार मध्य प्रदेश के मौसम की स्पेशल बात करेंगे कि प्रदेश के कौन कौन से जिलों में बारिश होगी और कौन कौन से जिलों में मौसम शुष्क बना रहेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे दिए गए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मौसम विभाग के नए अपडेट के बारे में बात करें तो मौसम केंद्र भोपाल के अनुसार 8 जुलाई को प्रदेश के छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी इन पांच जिलों में भारी वर्षा होने की संभावना है। इन जिलों में चौंसठ पॉइंट पाँच एम एम से लेकर एक सौ पंद्रह पॉइंट पाँच एम एम तक की बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा प्रदेश के हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, राजगढ़, आगरमालवा, देवास, मंदसौर, नीमच, रतलाम, शाजापुर, उज्जैन, बड़वानी, बुरहानपुर, धार, इंदौर, झाबुआ, खंडवा, खरगोन और अलीराजपुर इन जिलों में भी 8 जुलाई के दौरान भारी वर्षा से अति भारी वर्षा होने की संभावना है। किसान भाइयों, इन जिलों में चौंसठ पॉइंट आठ एम एम से लेकर दो सौ चार पॉइंट चार एम एम तक की बारिश हो सकती है। तो किसान भाइयों, कहने का मतलब यह है कि 8 जुलाई के दौरान प्रदेश के पश्चिमी जिलों में बारिश की इंटेंसिटी सबसे ज़्यादा रहेगी, जबकि पूर्वी जिलों में बारिश अपेक्षाकृत थोड़ी कम होगी। तो किसान भाइयों, यह थी मध्य प्रदेश के mosam ki jankari. आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, कमेंट करके अवश्य बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।